हाय एवरीवन, कल शाम को CBSE ने एक नोटिफिकेशन निकाला जिसने 2022 में होने वाले बोर्ड एग्जाम्स टेंथ के और ट्वेल्थ के दोनों की पूरी पेडागॉगी चेंज कर दी। तो जो भी बच्चे इस समय नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी announcement कल शाम को की गई है। उसको मैं इस वीडियो के मीडियम से सरल लैंग्वेज में आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ पर आया हूँ। मैं Saurabh Kumar, director academics, Vidyamandir classes, आज आपके सामने एक जो कल CBSE ने गाइडलाइंस इशू करी हैं 2020, 21, 22 academic session यानी 22 एग्जामिनेशंस के लिए, उसको आपके सामने रख रहा हूँ और पॉइंट बाय पॉइंट एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो सबसे पहली बात, ये गाइडलाइन लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी और क्यों लाई गई और क्या-क्या इसके अंदर बताया गया। सबसे पहली बात कि जो इस साल हुआ कि लास्ट मोमेंट पर आकर बोर्ड के एग्ज़ाम पहले पोस्टपोन हुए, फिर कैंसिल किए गए और फिर उसकी मार्किंग स्कीम कैसे होगी इसको डिसाइड करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स आई। जैसा आप सभी लोगों ने न्यूज़ के मीडियम से या किसी और मीडियम से सुना होगा कि वो बात सुप्रीम कोर्ट में गई, यहाँ गई, वहाँ गई, और फिर फाइनली जो डिसीजन बने, डिसीजन तो वही रहा जो CBSE ने कहा था, बट फिर भी काफ़ी एम्बिगिटी बनी रही क्योंकि लास्ट मोमेंट पर डिसीजन लिया गया। ठीक है, क्योंकि पैंडेमिक की सिचुएशन जो थी वो अनकंट्रोल्ड थी और उस अनकंट्रोल्ड सिचुएशन की वजह से जो है ये सारा चीज़ हमें आ, करनी पड़ गई, राइट। अब इसमें बड़े सारे बच्चों के पॉइंट थे कि कुछ अच्छे बच्चे कह रहे हैं कि हम एग्ज़ाम देना चाहते थे, एग्ज़ाम क्यों कैंसिल कर दिए। कुछ लोग कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हुआ एग्ज़ाम कैंसिल हो गए, बट बाय एंड लार्ज देखा जाए तो ये अच्छा हुआ कि एग्ज़ाम को हटाया गया है, क्योंकि जो उस समय सिचुएशन थी पैंडेमिक की, उस पैंडेमिक की सिचुएशन के अंदर किसी भी हाल में एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो सकता था। अब जैसे बहुत सारे स्पेकुलेशन जो लगाए जा रहे हैं, स्पेकुलेशन क्या है आ, आ, कि भाई थर्ड वेव आएगी और डेल्टा प्लस आएगा, डेल्टा माइनस आएगा, है ना, मतलब बहुत सारी, मतलब अलग अलग, सुबह आप सुनेंगे तो वही डॉक्टर कुछ और कह रहा होगा, शाम को कुछ और कह रहा होगा, रात में कुछ और कह रहा होगा, मतलब एक ही डॉक्टर दिन में तीन बार अपनी स्टेटमेंट चेंज कर रहा होगा। तो क्योंकि अलग अलग पार्ट ऑफ वर्ल्ड से अलग अलग रिसर्च जो है वो सामने आ रही है, राइट। तो अभी क्या होगा ये कोई नहीं जानता, ना हम जानते, ना आप जानते, ना डॉक्टर्स जानते, ना डब्ल्यू एच ओ जानता, ना CBSE जानता। तो CBSE ने बहुत बढ़िया एक फॉर्मुलेशन लेके आया है कि हर सिचुएशन को टैकल करने के लिए कि अगर स्कूल अभी खुल जाते हैं तो क्या होगा, स्कूल अगर नवंबर के बाद खुलते हैं तो क्या होगा, अगर स्कूल बिल्कुल नहीं खुलते हैं तो क्या होगा, स्कूल अभी खुल जाते हैं नवंबर में बंद हो जाते हैं तो क्या होगा। तो ये सारी चारों जो ऑप्शंस बन रहे हैं, इन चारों ऑप्शंस को लेके CBSE ने गाइडलाइन जो है इशू करी है। यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन आ, सारे व्यूअर्स के लिए ये है कि ये सिर्फ एक स्पेशल स्कीम है जो सिर्फ 21-22 के लिए अप्लाई की गई है। ये स्कीम बोर्ड की प्रक्रिया को, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, उसको चेंज नहीं करेगी, ठीक है। तो it's special case for 2021-22। जैसे आप लोग जानते हैं कि इस बार jee ने भी चार बार ऑप्शन दिए थे, बाई जो लॉ एंड रिकॉर्ड है वो सिर्फ दो ही ऑप्शन जे के, jee के होते हैं। तो स्पेशल ईयर में कुछ भी किया जा सकता है, तो ये स्पेशल ईयर है तो इसमें ये किया गया। चलिए एक एक करके बात को समझते हैं जल्दी से। अब जो ट्वेल्थ और ट्वेल्थ का बोर्ड होगा वो पूरा Academic सेशन दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। पूरा Academic सेशन को कितने पार्ट में डिवाइड कर दिया है? दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। Approximately 50% syllabus in each term. मतलब क्योंकि चैप्टर रिलेटेड होते हैं तो ये तो नहीं कह सकते कि एग्जैक्टली डिवाइडेड बाई टू होगा, ठीक है। अगर सत्रह है तो डिवाइड बाई टू साढ़े सात नहीं हो जाएगा, राइट, या साढ़े आठ नहीं हो जाएगा। बट क्या होगा कि जो भी एक लिखा है कि एक रैशनल तरीके से सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स से बात करके syllabus को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, बहुत सारे स्कूलों ने और जो इन एजेंसीज हैं उन्होंने ये इनपुट दिया है कि syllabus को लास्ट ईयर जैसे कम किया गया था 2021 के सेशन के लिए, वैसे ही 21-22 सेशन के लिए कुछ रिड्यूस किया जाए। तो बोर्ड ने कहा है कि 2021-22 के सेशन के syllabus को भी rationalize किया जाएगा। और इस साल जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा वो ये होगा कि जो Internal Assessment है, जिसके ऊपर इस बार टेंथ के पूरे एग्जाम बोर्ड के मार्क्स मिल रहे हैं या ट्वेल्थ के बोर्ड के मार्क्स की बहुत बड़ी फोर्टी परसेंट और थर्टी परसेंट यानी सेवेंटी परसेंट वेटेज जा रही है, वो जो है इस बार मोर क्रेडिबल बनाने की कोशिश की जाएगी। मोर मैट्रिक, मैट्रिक का मतलब होता है जिसको मेजर किया जा सके, ऐसे मैट्रिक लाने की कोशिश की जाएगी जिससे कि Internal Assessment पे बच्चे को मार्क्स दिए जा सकें और वो रैशनल हो और नॉन क्वेश्चनेबल हो, राइट। चलिए क्या है भाई, अब कह रहे हैं कि जो नाइन्थ और टेंथ में Internal Assessment जो है वो पूरे साल चलेगा, ठीक है। और कैसे चलेगा, उसके अंदर तीन periodic test होंगे। There will be three periodic test in ninth and tenth, ठीक है। जैसे आप पहले उनको unit test कहते थे या टर्मिनल examination कहते थे, उसको अब ये CBSE बोर्ड ने क्या कहा है कि क्या होंगे, तीन periodic test होंगे और उसके अंदर जो है practical work, speaking, listening, activities, project जो भी है, ये सब भी इसके अलावा इन्वॉल्व होगा। इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्या होगा कि जो टर्म वन टर्म टू तो सभी में है, उस पर तो हम अभी आपको एक्सप्लेन करेंगे, Internal Assessment की भी बात कर रहे हैं, तो वहां पर क्या होगा, जो unit test हैं वो और जो exploratory activities या practicals और projects जो हैं उनके, उनको भी Internal Assessment में काउंट किया जाएगा। तो बात वही है, मोर और लेस, नाइन्थ और टेंथ में प्रैक्टिकल इतने डोमिनेंट नहीं होते हैं, इसलिए वहां पे प्रैक्टिकल को उतना ज्यादा वैल्यू नहीं दी जाएगी, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ में प्रैक्टिकल काफी कम होते हैं। इलेवेंथ और ट्वेल्थ में सभी लोग जानते हैं थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है, तो वहां पे प्रैक्टिकल को थोड़ी सी वैल्यू दी गई है। नाइन्थ और टेंथ में periodic test का नाम दे दिया गया है, यहाँ पे unit test का नाम दे दिया गया है, जो शायद प्री बोर्ड टेस्ट को भी डिपिक्ट करेंगे जैसे पहले किया गया था इस साल। ठीक है, अब Term 1 Term 2 के ऊपर बात करते हैं कि आ, वो कैसे आएंगे और ये पूरी चीज किस तरीके से आ, जो है एंटर की जाएगी, इसका मैट्रिक्स सिस्टम कैसा होगा। तो स्कूल को हर स्टूडेंट की एक प्रोफाइल, प्रोफाइल कंसिडर क्रिएट करनी होगी डिजिटल फॉर्मेट में। और CBSE, वैसे भी आज की डेट में भी CBSE के पास पोर्टल है, अभी जो हमारे टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स एंटर हो रहे हैं वो भी CBSE के पोर्टल्स के थ्रू ही एंटर हो रहे हैं, बट ये कह रहे हैं कि हम एक नया जो है एक पोर्टल हम डेडिकेट करेंगे सब स्कूलों को, जहां पे वो स्टूडेंट की प्रोफाइल को क्रिएट कर सकता है और उस प्रोफाइल को क्रिएट करके उसके अंदर Internal Assessment के मार्क्स डाल सकता है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है ये प्रोफाइल क्रिएट करना और Internal Assessment के मार्क्स डालना, कि जैसे Internal Assessment का पहला एग्जाम मान लीजिए फर्स्ट periodic टेप आप, टेस्ट आपका जून में हुआ, फिर अगस्त में हुआ, फिर सितंबर में हुआ, जैसे मैं एग्जांपल ले रहा हूं, तो आपने उसी समय उसको एंटर करना है। अभी आज की डेट में क्या हुआ कि जब बोर्ड के एग्जाम कहने की बात आई कि बोर्ड के एग्जाम कैंसिल हो गए हैं और Internal Assessment के मार्क्स अपलोड करिए, तो वो, वो कुछ स्कूलों पे थे, कुछ स्कूलों पे नहीं थे, और वो जो है प्रोरेट करके एवरेज लेके वो मार्क्स को अपलोड किया गया। ठीक है, तो शायद वो उतना रोबोस्टली नहीं बन पाया इस साल, इसलिए आने वाले साल के लिए सिस्टम को बहुत अच्छा आ, मुझे लग रहा है कि ये रोबोस्ट बनाया गया। और ये सारे क्वेश्चंस अगर आप लोग देखेंगे तो इंडिया टीवी में जब मैंने vidyamandir classes को रिप्रेजेंट किया था बोर्ड के असेसमेंट के लिए, तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने उठाए थे और वही क्वेश्चंस को जो है मोर और लेस गवर्नमेंट ने आंसर किया है कि जो है एक पोर्टल के थ्रू आप सारे के सारे मार्क्स जो हैं वो जो है असेसमेंट के एंटर कर सकते हैं। ठीक है, CBSE हेल्प करने के लिए क्या करेगी, आपको जो स्कूल है उनको syllabus बना के दे देगी, उनको सैंपल असेसमेंट दे देगी, क्वेश्चन बैंक दे देगी, टीचर ट्रेनिंग करा देगी, क्योंकि टीचर ट्रेनिंग भी अभी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बहुत सारे टीचर्स हमारे देश में खासतौर से नॉन मेट्रोज में ऑनलाइन पढ़ाने के लिए ट्रेंड नहीं है, लेकिन इस टॉपिक पे अभी हम नहीं जाते हैं। तो Term 1 Examination की अगर हम बात करें तो Term 1 Examination जो है, जो 50% syllabus पे होगा, उसका जो टेंटेटिव टाइम रखा गया है वो रखा गया है November-December 2021।
वन और उसकी विंडो जो है फोर टू एट वीक्स की होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जो सेकंड पॉइंट है वही सबसे इंपॉर्टेंट है कि Question Paper के अंदर Multiple Choice Questions आएंगे, ठीक है। और ये जो Term 1 एग्जाम है ये 90 मिनट्स का होगा। तो Term 1 exam November-December 2021 में होगा, 4 टू 8 वीक्स की विंडो होगी। स्कूल जो है अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली करा सकता है उस विंडो के बीच में। और ये पेपर 90 मार्क्स का होगा, 50% syllabus पे होगा और क्वेश्चंस कैसे होंगे, Multiple Choice Questions होंगे, ठीक है। Question Paper स्कूल खुद नहीं बनाएगा, CBSE schools को ये Question Paper भेजेगा। और जो भी एग्जाम कंडक्ट हो रहा होगा तो स्कूल के नहीं बल्कि एक्सटर्नल जो है सेंटर सुपरवाइजर के, के अंदर जो है ये एग्जाम को कंडक्ट कराया जाएगा to maintain the sanctity of the examination. जो बच्चे इस, इस ऑब्जेक्टिव MCQ क्वेश्चन को करेंगे वो अपने आंसर्स एक OMR शीट में मार्क कर देंगे और उस OMR शीट को के रिस्पॉन्सेज जो हैं स्कैन करके मार्क्स जो हैं वो पोर्टल के अंदर जो है वो चढ़ा दिए जाएंगे, जो Internal Assessment के लिए CBSE ने पोर्टल schools को देगा। Term 2 examination कब होगा? Term 2 examination year end examination है, जिसको आप फाइनल examination की तरह ट्रीट कर सकते हैं या एंड सेमेस्टर की तरह ट्रीट कर सकते हैं। ये एग्जाम मार्च अप्रैल 2022 में होगा, जो नॉर्मल Board की डेट होती हैं। और ये जो है ये भी कौन कराएगा? ये भी जो है Board ही, CBSE Board ही कराएगा। पहला वाला Term 1 examination 90 मिनट्स का था, ये वाला examination जो है ये 2 आवर ड्यूरेशन का होगा, यानी 120 मिनट्स का होगा। वो वन एंड हाफ आवर का है, ये 2 आवर्स का होगा। इसमें जो है क्वेश्चंस जो हैं डिफरेंट फॉर्मेट्स में पूछे जाएंगे, ठीक है। जैसे मुझे लगता है नॉर्मली Board के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी तरीके का फॉर्मेट जो है यहाँ पे पूछा जाएगा, ठीक है। अगर सिचुएशन नॉर्मल नहीं हुई, कंड्यूसिव नहीं हुई, तो क्या होगा? तो ये क्वेश्चन, ये पेपर भी कैसा किया जाएगा, 90 मिनट्स MCQ का किया जाएगा, ठीक है। अगर सिचुएशन कंड्यूसिव नहीं हुई तो ये पेपर भी 90 मिनट्स का MCQ का किया जाएगा। इस पे हम आ रहे हैं कि क्या-क्या सिचुएशन बनेंगी। और जो term marks of Term 2 और marks of Term 1 दोनों जो हैं वो फाइनल स्कोर को कंट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। तो Term 1 भी एक तरीके से आपका Board जैसा हो गया, आधा Board आपने नवंबर में दे दिया और आधा Board आपने अप्रैल में दे दिया। तो इस साल के बच्चों के लिए काफी रिलीफ है। और ये रिलीफ क्यों दिया गया है? ये रिलीफ इसलिए दिया गया है क्योंकि schools जो हैं अभी वर्चुअल मोड में चल रहे हैं और वर्चुअल मोड में चलने से लर्निंग में कहीं ना कहीं काफी जो है स्लोनेस आ गई है, इफेक्टिविटी कम हो गई है। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की मेट्रोज में तो जैसे हम और आप जहां पर दिल्ली, बेंगलोर, अगर मुंबई, हैदराबाद जैसी सिटीज़ की बात करते हैं तो यहाँ पे लोग वेल टू डू हैं, हर घर में लैपटॉप है, मोबाइल है। बट जब हम tier B tier C cities में जाते हैं या बिलो पॉवर्टी लाइन के बच्चों को देखते हैं, वहाँ पे घर में एक ही मोबाइल है, लैपटॉप नहीं है, तो वो पापा को भी वही यूज़ करना है, मम्मी को भी यूज़ करना है, तो सारे बच्चों की क्लास नहीं इफेक्टिवली हो सकती है। इसलिए ये सारी चीज़ों को जो है किया गया है। अब चार डिफरेंट सिचुएशंस बन रही हैं कोविड को मद्देनजर रखते हुए। उन चारों सिचुएशन में कैसे कैसे एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा, इसकी बात हम लोग देखते हैं। तो पहली बात यह है, पहली सिचुएशन क्या होती है कि जैसा भगवान करे एग्जाम का जो हो ना हो, बट कोविड जो है ना आगे आए, थर्ड वेव ना आए, आगे कोई कोविड ना हो देश में। अगर ऐसा होता है कि कोविड नहीं होता है तो जो दोनों Term 1 और Term 2 हैं वो जो हैं स्कूल के अंदर जाके होंगे और जो मार्क्स हैं वो इक्वली डिवाइड कर दिए जाएंगे। यानी 70 मार्क्स की अगर थ्योरी है तो 35 35 दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। चाहे उसको स्केल कर देंगे, चाहे उसको मतलब वेटेज 50% कर देंगे, ठीक है। तो अगर कोई कोविड नहीं होता है, जो हमें सबको लगना चाहिए कि पॉजिटिविटी के साथ कि कोविड नहीं होगा, तो ये जो एग्जाम है ये as it is physical form में स्कूलों के अंदर जाके हो जाएगा। दूसरी सिचुएशन ये आ रही है कि अभी तो कोविड खत्म हो जाता है और नवंबर दिसंबर में क्या होता है कि आ, क्या कहते हैं, स्कूल जो है हमारे वो बंद हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर नवंबर दिसंबर में स्कूल बंद हो जाते हैं, आ, मतलब वेव जो है शिफ्ट होकर नवंबर दिसंबर में आती है, तो स्कूल बंद हो जाएंगे नवंबर दिसंबर में, तो जो Term 1 के MCQ एग्जाम्स थे वो एग्जाम MCQ जो हैं वो फ्रॉम होम होंगे, ठीक है। यानी घर पे बैठ के वो किसी पोर्टल के थ्रू जो है या किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू, प्रॉक्टर्ड सॉफ्टवेयर ऑब्वियसली होगा, उसके थ्रू जो है इस एग्जाम को कंडक्ट कराया जाएगा अगर नवंबर दिसंबर में वेव जाती है और स्कूलों को बंद किया जाता है। अगर नवंबर दिसंबर बिल्कुल ठीक रहता है और वेव शिफ्ट होके मार्च अप्रैल 2022 में आती है, यानी स्कूलों को मार्च अप्रैल में बंद करना पड़ जाता है, जैसा कि इस साल करना पड़ गया 2021 में, तो क्या होगा, तो जो Term 1 जैसे MCQ था, ठीक है ना, कह रहा है कि result will be based on the performance of the students in Term 1 MCQ। जो Term 1 का उसने MCQ दिया है और Internal Assessment जो होगा उसको जो है उसी को बेसिस मान के रिजल्ट प्रिपेयर कर दिया जाएगा। एक सिचुएशन और आती है जो भगवान ना करे आए, वो सिचुएशन ये है कि पूरा क्लोजर रह गया, ठीक है, पूरा क्लोजर हो गया, ना Term 1 हो पाया और ना Term 2 हो पाया, मतलब स्कूल ना नवंबर दिसंबर में खुले और ना ही मार्च अप्रैल में खुले, ठीक है। तो क्या होगा, तो ऐसे केस में क्या करना है, तो कह रहा है कि result will be completed on the basis of the Internal Assessment and theory marks of Term 1 and Term 2 exam taken by the candidate from home. यानी ऐसा अगर केस बनता है तो एग्जाम घर से ही दोनों कराए जाएंगे MCQ फॉर्मेट में, 90 मिनट्स वाले फॉर्मेट में, और जो Internal Assessment हुआ है उसके साथ-साथ इसको जो है करा के इसको क्या कर दिया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा, असेसमेंट को कंप्लीट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये जो फॉर्मेट है यही चार सिचुएशन अराइज हो सकती हैं, इसके सिवाय पांचवी कोई भी सिचुएशन अराइज नहीं हो सकती है। और ये बहुत अच्छा किया कि uh, you, before playing the game you have defined the rules of the game, right? Normally इस बार क्या हुआ कि गेम ओवर हो गया, then you, then you define the rules, right? कि साल खत्म हो गई, फिर आप कह रहे हो कि Internal Assessment के marks दीजिए, Board के प्री Board के marks दीजिए, बच्चा कैसे करता था वो बताइए। तो, uh, nobody has recorded those, uh, there was no matrix system to record all those things, right? So this is a very very good step, both, both are very good step. One obviously, uh, to cancel the board exam this year, and this step which has been taken right now to, uh, to modify the system of boards for this particular pandemic year and give a more clarity to each and every student in the country. So this was all from my side. इसका summary जो है वो मैंने नीचे description box में भी डाल दी है। अगर, अ, अगर आप पॉइंट देखेंगे तो वो 12 पॉइंट हैं, वो 12 वो पॉइंट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिए हैं, आप उसको भी रेफर कर सकते हैं। Wish you all the best और आशा करते हैं कि जल्दी से ये पेंडेमिक खत्म हो और सारी चीज़ें नॉर्मल हों। तब तक आप अपने घर पे रहिए, सेफ रहिए और कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते रहिए। Thank you so much.